Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Psychology के अंदर, बाल विकास के अंदर आज हमारी थर्ड यूनिट का टेस्ट है, जिसमें मैंने आपको टॉपिक बताया था विविध अधिगमकर्ताओं की समझ, जिसमें पिछड़े बालक, प्रतिभाशाली बालक, विशेष आवश्यकता वाले बालक, तो इनसे संबंधित प्रश्न आज करेंगे और अधिगम में आने वाली कठिनाइयां। ठीक है, तो और इसके अलावा नेक्स्ट जो टेस्ट होगा वो आपका समायोजन से संबंधित होगा, आपकी थर्ड यूनिट का। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इनको आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। क्वेश्चन वन, विशिष्ट बालक का संबंध होता है। विशिष्ट बालक का संबंध बुद्धि से होता है, शिक्षा से होता है, खेल से होता है या पाठ सामग्री से होता है। तो फटाफट से इनका आंसर देना है आपको, बिल्कुल देरी नहीं करनी है। टॉपिक आपने सभी ने पढ़े हुए हैं, तैयारी आप लोग कर ही रहे हैं सभी लोग। तो देखिए दो या तीन सेकंड से ज्यादा का समय नहीं लगता है। विशिष्ट बालक का संबंध किससे होता है? बुद्धि से, शिक्षा से, खेल से, पाठ सामग्री से। तो हम पता लगा सकते हैं बुद्धि से कि वो बालक जो है वो विशिष्ट है। ठीक है, असाधारण छात्र वे होते हैं, कौन होते हैं? जो साधारण नहीं होते हैं, जो सामान्य से अलग होते हैं, सामान्य से निचले स्तर के होते हैं, सामान्य से उच्च स्तर के होते हैं या अतिरिक्त शैक्षिक सेवाएं चाहते हैं। तो अर्थ तो हमें पहले ही पता है कि असाधारण छात्र वे होते हैं जो साधारण न हो। तो इन चारों में से सही आंसर आप किसको लगाएंगे? ये आपके क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, तो इसी तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं। आपको क्वेश्चन समझ में आ जाता है लेकिन ऑप्शन में अटक जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए आंसर क्या रहने वाला है। तो आप लोगों ने सोचा होगा और इसका आंसर जो राइट था वो क्या था कि असाधारण छात्र वे होते हैं जो सामान्य से अलग होते हैं। तो ये बाकी ऑप्शन जो है ये क्यों नहीं है? क्योंकि सामान्य से निचले स्तर का भी असाधारण कहलाता है, सामान्य से उच्च स्तर का भी असाधारण कहलाता है और जिसको अतिरिक्त शैक्षिक सेवाएं चाहिए वह भी बालक असाधारण कहलाएगा। इसका मतलब क्या है कि इन तीनों को ही एक बेहतर ऑप्शन सामान्य से अलग होते हैं यहाँ पर समाहित किया गया है, इसीलिए आंसर है ऑप्शन ए। स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण ही शिक्षा है, यह किसका कथन है? फ्रेंडसन का, जॉन लॉके का, शॉनेल का या अरस्तु का? तो बहुत ही फेमस लाइन है कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण शिक्षा है। तो सभी को पता है और सभी इसका आंसर जो है वो सही लगा रहे हैं। इसका बिल्कुल आंसर जो यही रहेगा, क्या? अरस्तु।
ऐसे बालक जिनका प्रमुख कार्य शिक्षक तथा छात्रों को परेशान करना है, वो कैसे बालक हैं? मंदबुद्धि बालक हैं, प्रतिभाशाली हैं, पिछड़े हैं या समस्यात्मक बालक हैं? ऐसे बालक जो टीचर को और अपने सहपाठियों को परेशान करते हैं तो वो किस कैटेगरी में आएँगे? मंदबुद्धि बालक, प्रतिभाशाली बालक, पिछड़े बालक या समस्यात्मक बालक? तो बिल्कुल मंदबुद्धि नहीं है वो, ना ही प्रतिभाशाली हैं और ना ही पिछड़े बालक हैं। पिछड़े बालक जो सामान्य से पीछे रह गए हैं, सामान्य की तरह काम नहीं कर पाया है जिन्होंने, तो यहाँ पर तो बात हो रही है कि वो परेशान करने वाले बालक हैं। कैसे बालक हैं? समस्यात्मक बालक हैं। अधिगमकर्ता व्यक्तिगत व्यक्तिगत विभिन्नताएँ प्रदर्शित करते हैं, अतः शिक्षक को परीक्षाओं की संख्या बढ़ानी चाहिए, कठोर अनुशासन लागू करना चाहिए, विविध अधिगम उपलब्ध कराने चाहिए या अधिगम की समान गति पर बल देना चाहिए। तो जो सीखने वाले हैं अधिगमकर्ता, सभी में व्यक्तिगत रूप से विभिन्नताएँ पाई जाती हैं, तो एक टीचर क्या करेगा, उसको क्या करना चाहिए? उनको देखकर परीक्षाओं की संख्या बढ़ा देनी चाहिए, ये तो नहीं हो सकता। अनुशासन को कठोर कर देना चाहिए, ये भी नहीं होगा। अधिगम की सामान्य गति पर बल देना चाहिए, तो ये भी नहीं होगा, क्योंकि जो इंटेलिजेंट बच्चे हैं वो क्या हो जाएँगे, बोर हो जाएँगे वो समान गति से पढ़ने पर। तो यहाँ पर शिक्षक द्वारा विभिन्न अधिगम सामग्रियाँ जो हैं वो उपलब्ध कराई जाएँगी, उनको अलग-अलग तरीके से अलग-अलग विधियों से पढ़ाया जाएगा। ठीक है, तो अधिगमकर्ता व्यक्तिगत विभिन्नताएँ प्रदर्शित करते हैं, तो विविध अधिगम उपलब्ध कराने चाहिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, स्कूल से भागने वाले बालक के अध्ययन की सर्वाधिक उपयोगी विधि है। एक बच्चा जो स्कूल से भाग जाता है तो उसका कारण पता करने के लिए कौन सी विधि का उपयोग किया जाएगा? प्रश्नावली का, प्रयोगात्मक विधि का, सर्वेक्षण का या केस स्टडी का? तो प्रश्नावली विधि जहाँ प्रश्नों के माध्यम से हम पता कर सकते हैं, प्रयोगात्मक विधि जहाँ प्रयोग किया जाएगा उससे पता कर सकते हैं, सर्वेक्षण विधि सर्वेक्षण विधि द्वारा किया जाएगा या केस स्टडी व्यक्ति इतिहास विधि। तो यहाँ जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा कि उस व्यक्ति के इतिहास के बारे में पता लगाया जाएगा कि वो स्कूल से क्यों भाग जाता है, क्या कारण है इसके पीछे। क्लमसी चाइल्ड सिंड्रोम किससे संबंधित है? डिस्ग्राफिया से, डिस्प्रैक्सिया से, डिस्फेजिया से या इनमें से कोई नहीं? तो क्लमसी चाइल्ड सिंड्रोम किससे संबंधित है? डिस्ग्राफिया, डिस्प्रैक्सिया, डिस्फेजिया या इनमें से कोई नहीं?
तो देखिए इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा डिस्प्रैक्सिया। नेक्स्ट है क्वेश्चन एट। तो देखिए जितने भी अधिगम से संबंधित जो कठिनाइयाँ हैं इससे संबंधित एक वीडियो जो है वो मैंने बनाया था, आप लोग प्लेलिस्ट में देखिएगा। तो वहां मैंने सभी तरीके के डिस्ग्राफिया, डिस्कैलकुलिया, ठीक है, डिस्पैक्सी, डिस्प्रैक्सिया, ये सभी मैंने आपको करवाए थे, तो वहां आपको इसकी डिटेल जो है वो मिल जाएगी। अधिगम निर्योग्यताओं के उपचार हैं भाषाई उपागम, सफलता उन्मुखी उपागम, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। अधिगम में निर्योग्यता के लिए उपचार है भाषाई उपागम, सफलता उन्मुखी उपागम, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आंसर देखिए दोनों ही रहेंगे कि भाषाई उपागम और सफलता उन्मुखी उपागम अधिगम निर्योग्यताओं के उपचार है। विश्व ऑटिज्म दिवस कब मनाया जाता है? विश्व ऑटिज्म दिवस कब मनाया जाता है? दो अप्रैल, एक अप्रैल, दो, तीन अप्रैल या दो जुलाई? तो क्या रहने वाला है यहाँ पर सही आंसर? तो देखिए इसका तो सटीक उत्तर एक ही है, दो अप्रैल। टेंथ क्वेश्चन देखिए, मस्तिष्क की संरचना तथा कृत्यों में विभेद, यानी जो कुछ दिखाई दे रहा है उसमें विभेद न कर पाना, इसका परिणाम होता है तनाव, पिछड़ापन, डिसलेक्सिया या इनमें से कोई नहीं। तो जहां बच्चा कृत्यों में विभेद नहीं कर पा रहा है तो ये, ये परिणाम किसका होगा? ये होगा डिसलेक्सिया का। डिसलेक्सिया का संबंध है किससे है? डिसलेक्सिया का मानसिक अक्षमता से, लेखन की अक्षमता से, पढ़ने की अक्षमता से या शारीरिक अक्षमता से। तो डिसलेक्सिया जो कैसी प्रॉब्लम है, ये शरीर से संबंधित प्रॉब्लम नहीं है, तो यहाँ डी ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं होगा। लेखन की अक्षमता ये तो डिसग्राफिया का है, मानसिक अक्षमता ये भी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर बात हो रही है सीखने से संबंधित समस्या, तो ये डिसलेक्सिया का अर्थ क्या है? लेखन, सॉरी, पढ़ने की अक्षमता, ठीक है, पढ़ने की अक्षमता जो है वह क्या है? डिसलेक्सिया से संबंधित है। और डिसग्राफिया का किससे संबंधित है? लेखन से।
यदि एक बच्चा 16 को इकसठ लिखता है तथा 6 और 9 के मध्य अंतर नहीं कर पाता है तो यह दृष्टि दोष है, सीखने में अक्षम है, यानी कि सीखने में वो सक्षम नहीं है, मानसिक दोष है या मानसिक क्षय है। तो यहाँ पर देखिए एक बच्चा 16 को 61 लिखता है और 6 और 9 के मध्य अंतर नहीं कर पाता है, तो बिल्कुल दिखाई देने में तो उसे कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, दिखाई तो दे रहा है, लेकिन वो कंफ्यूज है, ठीक है। तो ये किसमें आएगा, कौन सा दोष है ये? तो बिल्कुल ये क्या है, ये उसके सीखने में अक्षम है, वो सीखने में सक्षम नहीं है, ठीक है, वह उसे समझ नहीं पा रहा है, वह दृष्टि दोष नहीं है, मानसिक दोष नहीं और ना ही मानसिक क्षय है। सी डब्ल्यू एस एन का अर्थ है, क्या अर्थ है? मजबूत आवश्यकता वाले बच्चे, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे, मृदु आवश्यकता वाले बच्चे या एकाकी आवश्यकता वाले बच्चे। तो सी डब्ल्यू एस एन का अर्थ क्या है? तो इसका आंसर जो है वो बहुत अच्छे से आप लोग सोचिए, थोड़ा सा इसका टाइम ले लीजिए। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे, यानी कि चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड। विशिष्ट बालकों के अंतर्गत कौन सा बालक आता है? विशिष्ट बालक, प्रतिभाशाली बालक, मंदबुद्धि बालक या उपरोक्त सभी। तो एक बात तो है कि विशिष्ट बालक जो कि सामान्य तो नहीं है, यानी असामान्य की श्रेणी में आएगा, तो हम पहले भी देख चुके हैं कि वह सामान्य से उच्च स्तर का भी हो सकता है और निम्न स्तर का भी हो सकता है। तो यहाँ पर रहेगा आंसर डी, ठीक है। विशिष्ट बालक, प्रतिभाशाली बालक, मंदबुद्धि बालक, ये सभी विशिष्ट बालकों के अंतर्गत आएंगे। ब्रेल लिपि से किसको पढ़ाना चाहिए? वाकवादित, दृष्टिबाधित, श्रवणबाधित या गामकहीन। तो किसको पढ़ाना चाहिए ब्रेल लिपि से? तो इसका तो आंसर सभी को पता है, कोई भी गलत नहीं करेगा कि ब्रेल लिपि से किसको पढ़ाना चाहिए, जो कि दृष्टिबाधित बच्चे हैं उन्हें ब्रेल लिपि से पढ़ाना चाहिए। प्रतिभाशाली बालक की क्या-क्या विशेषताएं हैं? मानसिक प्रक्रिया में तीव्रता, दैनिक कार्यों में विभिन्नता, पाठ्य विषयों में अत्यधिक रुचि और उपरोक्त सभी। तो एक प्रतिभाशाली बालक जो कि सामान्य स्तर से उच्च है तो वह मानसिक प्रक्रिया की तीव्रता, दैनिक कार्यों में विभिन्नता, पाठ्य विषयों में अत्यधिक रुचि, तो ये सभी जो हैं वह प्रतिभाशाली बालक की विशेषताएं हैं। आंसर क्या रहेगा? उपरोक्त सभी। पिछड़े बालक की क्या-क्या विशेषताएं हैं? सीखने की धीमी गति, जीवन में निराशा का अनुभव, समाज विरोधी कार्यों की प्रवृत्ति, डी उपरोक्त सभी। तो बिल्कुल पिछड़े बालक की जो विशेषताएं क्या रहेंगी?
तो उसकी जो सीखने की गति होगी वो धीमी होगी, सामान्य बालकों की तरह वो कार्य नहीं कर पाएगा, ठीक है, जिसकी वजह से जीवन में निराशा का अनुभव, समाज विरोधी कार्यों की प्रवृत्ति उसमें पाई जाएगी, ठीक है। तो ऐसे बालक पिछड़े बालक की श्रेणी में आते हैं। प्रतिभाशाली बालकों का समायोजन, समायोजन में ऋणात्मकता अधिक होती है, सामान्य से बुरा होता है, सामान्य होता है या श्रेष्ठ होता है। तो प्रतिभाशाली बालक जो है उसका समायोजन कैसा होगा? क्या सामान्य से बुरा होगा, सामान्य होगा, श्रेष्ठ होगा या उसके समायोजन में ऋणात्मकता का भाव अधिक होगा? तो देखिए यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा कि वह सामान्य से श्रेष्ठ होगा, ठीक है, कहीं भी वो एडजस्टमेंट बैठा लेगा। बाल अपराध की परिभाषा किसी कानून के उस उल्लंघन के रूप में की जाती है जो किसी वयस्क द्वारा किए जाने पर अपराध होता है। बाल अपराध की परिभाषा किसी कानून के उस उल्लंघन के रूप में की जाती है जो किसी वयस्क द्वारा किए जाने पर अपराध होता है। ये कथन किसका है? गुडविल का, स्किनर का, वैलेंटाइन का या गुड का? तो ये क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं, इसका आंसर तो आप लोगों ने याद भी कर लिया होगा। तो ये मैं आपको बता देती हूँ, आंसर वही है, क्या? स्किनर। चलिए ट्वेंटी क्वेश्चन है, वर्ड ब्लाइंडनेस, वर्ड ब्लाइंडनेस किसे कहा जाता है? एकलकुलिया को, अलेक्सिया को, अग्राफिया को या डिसग्राफिया को? वर्ड ब्लाइंडनेस यानी कि जो वर्ड दिखाई दे रहे हैं वर्ड, तो ब्लाइंडनेस यानी कि न दिखाई दे पाना, यानी उनको न समझ पाना, तो जिसकी वजह से बच्चे को पढ़ने में प्रॉब्लम आती है, तो ये किसे कहा जाता है? अलेक्सिया को, ठीक है। वर्ड ब्लाइंडनेस किसे कहा जाता है? अलेक्सिया को। तो आज की ट्वेंटी में से कितने क्वेश्चन के आंसर आपने सही किए हैं ये आपको बताना है, और आपको क्वेश्चन जो है वो ज़्यादा टफ लगे हैं या बहुत इजी लगे हैं ये भी आप बताइएगा। इसी तरीके से हम लोग तैयारी करते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में समायोजन की संकल्पना एवं तरीके और समायोजन में अध्यापक की भूमिका, इस टॉपिक का आपका नेक्स्ट टेस्ट होगा थर्ड यूनिट का ही, उसके बाद हम फोर्थ यूनिट पर आएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.